Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये ब्यूटीफुल सा टॉप जिसको मैंने मेन की शर्ट से बनाया है। और इसके लिए मैंने ये एक्सेल साइज़ की शर्ट लिया है। तो पहले हमको स्लीव को और पॉकेट को निकाल देना है। अभी हमको पहले लेंथ का मेजरमेंट ले लेना। मैं यहाँ 26 इंच ले रही हूँ। मेरी जो मेजरमेंट है मैंने उसमें डेढ़ इंच प्लस किया है। आपका जो भी मेजरमेंट है आप उसमें डेढ़ इंच ज़्यादा लीजिए, क्योंकि फिर वो सिलाई में भी जाएगा नीचे फोल्ड करने में, और हाफ इंच ऊपर सिलाई में जाएगा। इस तरह से लाइन ड्रॉ करके हम इसको काट देंगे। और दोनों साइड को भी हमको ओपन कर देना है, या तो आप कैंची की मदद से कर सकते हो या सीम रिपर से आप कर दो। ऊपर के मेजरमेंट के लिए आप कोई भी अपनी शर्ट का या टी शर्ट का यूज़ कर सकते हो। उसको इस तरह से प्लेस करके हमको एक इंच ज़्यादा लेना है, क्योंकि वो हमारा सिलाई में जाएगा, और मार्क करते हुए जाना है। इसी तरह से हम दूसरी साइड भी मार्क कर देंगे और इधर से कट कर देंगे। अभी हमको पीछे का हिस्सा जो है बैक पार्ट, उसको इस तरह से पीछे कर देना है, उसको हटा देना है, जैसा कि आप देख सकते हो वीडियो में। और अभी आगे के पार्ट में हम मार्किंग करेंगे अपनी।
अभी मैं शोल्डर से एट इंच तक मार्क कर रही हूँ, नीचे की तरफ एट इंच तक। दोनों साइड इस तरह से मार्क करके काट देंगे हम। इस तरह से लाइन ड्रॉ करके काट देंगे। अभी जो हमने कपड़ा कट किया था नीचे से, उसको हम इधर साइड में इसको इस तरह से इसका जोड़ लगा देंगे, क्योंकि हमको प्लेट्स बनानी है इधर तो कपड़ा थोड़ा ज़्यादा चाहिए रहेगा। दोनों साइड इस तरह से पट्टी कट करके और दोनों साइड पे हम लोग इसको सिलाई कर देंगे, स्टिच कर देंगे। देखिए मैंने दोनों साइड स्टिच कर दिया है और अभी जो ये अनइवन पार्ट है इसको ऊपर नीचे इसको हम आ, काट के इसको बराबर कर देंगे। हमको इधर इस तरह से प्लेट बनानी है। इस तरह से प्लेट बना के हम इसमें, मैं चार चार प्लेट बना रही हूँ दोनों साइड पे और पिन लगा देंगे। और प्लेट्स का मैं उसको बटन की साइड पे मैं फेस कर रही हूँ, ऐसे बटन की साइड पे बना रही हूँ मैं। दूसरी साइड पे भी इस तरह से प्लेट बना देंगे, इधर भी चार प्लेट बनाएंगे और इसको भी मैं बटन की साइड पे ही कर रही हूँ इसका फेसिंग।
एक बार पूरी प्लेट्स लगने के बाद आप ऊपर के पार्ट से इसको मैच करके देख लीजिए, दोनों पार्ट इक्वल रहना चाहिए। और उस जो आपने प्लेट्स डाला है अभी हमने, उस पर एक सिलाई लगा देंगे तो हम आगे जोड़ने के लिए हमको इजी रहेगा। देखिए मैंने प्लेट्स पे सिलाई लगा दी है। अभी दोनों साइड को, दोनों साइड राइट साइड फेसिंग करते हुए दोनों का सीधा हिस्सा मिलाते हुए, दोनों पार्ट का ऊपर का और नीचे सीधा हिस्सा मिलाते हुए हम सिलाई लगा देंगे इस तरह से। चलिए मैं मशीन पे बताती हूँ आपको। Thanks for watching. Please do like and subscribe to my channel. देखिए मैंने दोनों पार्ट को अटैच कर दिया है। अभी हम अपनी स्लीव का मेजरमेंट ले लेंगे, क्योंकि हमको नीचे frill लगानी है इसलिए सिर्फ एल्बो तक लेना है हमको मेजरमेंट। मैं 11 इंच पे मार्क कर रही हूँ इधर, और जो भी आपका मेजरमेंट है उसमें आप एक इंच ज़्यादा लें, क्योंकि ऊपर की सिलाई में जाएगा हाफ इंच और हाफ इंच जाएगा नीचे की सिलाई में। और स्लीव की साइड को भी मैंने ओपन कर दिया है। अभी हमको स्लीव के सीधे हिस्से को और जो टॉप का सीधा, दोनों सीधे हिस्से को मिलाते हुए सेंटर को सेंटर से मिलाएंगे। स्लीव का सेंटर और जो टॉप का सेंटर है शोल्डर के पास से, दोनों को मिलाते हुए हम पिन लगाते हुए जाएंगे, देन उसको स्टिच कर देंगे।
देखिए इस तरह से मैंने मैंने पूरा पिन लगा दिया। अभी हम लोग स्टिच लगा देंगे तो ये इस तरह से हो जाएगा। सेम वे से दूसरी साइड को भी अटैच कर देंगे। देखिए मैंने ऑलरेडी अटैच कर दिया है स्लीव को। अभी हम अपनी शर्ट या टॉप के को रख के स्लीव की फिटिंग का मार्किंग कर देंगे। सेम वे से दूसरी साइड का भी स्लीव का मार्किंग कर देंगे फिटिंग का। अभी हमको स्लीव में नीचे फ्रिल लगानी है, तो उसके लिए मैंने ये स्लीव का मैंने एक स्लीव से कट करके लिखा लिया है मैंने। ये तीन इंच चौड़ी पट्टी लिया है मैंने। हमको तीन इंच बाय बाईस इंच या बीस इंच का आप ले लें, आप देखें कितना कपड़ा रहता है आपके पास। इस तरफ से पहले बटन वाला हिस्सा हम लोग निकाल देंगे और साइड से कट करके इसकी पट्टी इस तरह से कट कर लेंगे हम लोग। और सब पट्टियां जो हमने कट की हैं दोनों स्लीव के लिए हम लोग इसको सिलाई लगा के जोड़ देंगे। देखिए मैंने स्ट्रिप तैयार कर ली है, इसको स्टिच कर दिया है मैंने। इस तरह से हमको इधर प्लेट्स बना के अटैच करना है frill. तो सबसे पहले हम ऐसे प्लेट्स बना के और इस पर पिन लगाते हुए जाएंगे, देन उस पर एक स्टिच दे देंगे।
एक बार प्लेट्स बनने के बाद आप अपने स्लीव के ऊपर इसको रख के मैच कर लीजिए, इक्वल रहना चाहिए, थोड़ा सा बड़ा रहेगा तो कोई नहीं, वो हम काट सकते हैं बाद में। और जो प्लेट्स बनाई हमने उस पर एक स्टिच लगा देना, तो आपको जब आप बाद में सिलेंगे उसको तो आपको इजी रहेगा सिलना। देखिए इस तरह से रखना हमको, स्लीव की सीधी साइड रखना है, सीधा हिस्सा, और जो हमने प्लेट्स बनाया है वो फ्रिल का उसको भी सीधा रखना है और मिलाते हुए इसको स्टिच कर देना है। देखिए सिलने के बाद ये ऐसा दिखेगा। अभी हमको इसकी साइड्स को भी इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड हमको इधर भी स्टिच कर देना है पूरे में। इस तरह से हम लोग अंदर की साइड इसको डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। देखिए मैंने फ्रिल को अटैच कर दी है और उसके नीचे की साइड को भी मैंने डबल फोल्ड करके सिल दिया है। अभी नीचे के हिस्से पे मैं कॉर्नर में इसको थोड़ा सा राउंड शेप दे रही हूँ और पीछे का हिस्सा जो है उसको एक इंच बड़ा रख रही हूँ मैं, और उधर पीछे के हिस्से में भी हमको राउंड शेप दे देना है। इसके बाद हम लोग साइड से स्लीव से होते हुए नीचे तक पूरा सिलाई लगा देंगे। और नीचे भी हम डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड हमको सिलाई लगा देनी है, पीछे के पार्ट में भी और आगे के पार्ट में भी। देखिए मैंने साइड्स को भी और नीचे के पार्ट को भी फोल्ड करके सिल दिया है और ये रेडी है। आई होप आपको पसंद आएगा। Please subscribe to my channel for more such DIYs.